Good morning student. वीडियो के इससे पहले वाले पार्ट में हमने चर्चा की थी समाज के अर्थ और परिभाषाओं के बारे में, जिसमें हमने मैकाइवर, पेज, राइट और गिडिंग्स की परिभाषाओं के ऊपर चर्चा की थी, समाज के अर्थ को समझा था और समाज की परिभाषाओं के ऊपर प्रकाश डाला था। वीडियो के इस पार्ट में हम चर्चा करेंगे समाज की विशेषताओं के बारे में। जो हमने अर्थ और परिभाषा समझा था या जिसके ऊपर चर्चा की थी हमने, उसी से कुछ विशेषताएँ उभर कर सामने आती है, उसके ऊपर हम वन बाय वन चर्चा करेंगे। तो समाज की जो विशेषताएँ हैं उनमें सबसे पहली विशेषताएँ हैं समाज अमूर्त है। तो बच्चों, समाज अमूर्त है। समाज अमूर्त क्यों है और समाज को अमूर्त कौन मानता है? जॉनसन मानता है। समाज, जैसा कि हमने पहले चर्चा की कि व्यक्तियों का समूह नहीं है, यह क्या है? मानवीय अंतः संबंधों की एक जटिल व्यवस्था है और मानवीय अंतः संबंधों को न तो देखा जा सकता है और न ही उन्हें स्पर्श किया जा सकता है। तो अमूर्त अर्थ का यहाँ क्या है? जिसे न देखा जा सकता है न ही स्पर्श किया जा सकता है, और इसीलिए समाज क्या है? अमूर्त है। समाज को कोई वस्तु नहीं है जिसे हम हमारी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से देखकर, सूंघ कर, चख कर या स्पर्श कर कर प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त कर सके। इसलिए समाज मूर्त नहीं है, अमूर्त है। हमें यह समझने की ज़रूरत है बच्चों कि समाज अमूर्त कैसे है। हम जिस व्यवस्था में बंधे हुए हैं उस व्यवस्था में क्या आपने कभी विचार किया कि जो हमारा परिवार की व्यवस्था है, जो समाज की व्यवस्था है, क्या हम इसे देख सकते हैं? नहीं देख सकते हैं। एक संबंध इस तरह से बने हुए हैं कि पूरी व्यवस्था चलायमान है, लेकिन उस संबंधों को हम देख नहीं पाते हैं, सिर्फ महसूस कर पाते हैं या सिर्फ व्यवस्था के अंतर्गत होते हैं। इसलिए समाज क्या है? अमूर्त है। हालांकि जॉनसन समाज को मूर्त मानते हैं। पारस्परिक निर्भरता दूसरा बिंदु है। समाज की एक बहुत प्रमुख विशेषता पारस्परिक निर्भरता है। मानव की अनेक आवश्यकताएं होती हैं और मानव एक सामाजिक प्राणी है। जब मानव की अनेक आवश्यकताएं होती है तो एक व्यक्ति अपनी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति अकेले नहीं कर सकता है। तो उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वो क्या करेगा? दूसरों के ऊपर आश्रित रहेगा। और जब दूसरों के ऊपर आश्रित रहेगा तो इस निर्भरता के कारण ही क्या होता है? समाज के जो सदस्य हैं उनमें सामाजिक संबंधों का निर्माण होता है। तो समाज की दूसरी विशेषता क्या है? पारस्परिक निर्भरता। समाज की जो अगली विशेषता है, समाज संबंधों की व्यवस्था है।
सामाजिक संबंधों का जाल मैकाइवर और पेज ने कहा है सोसाइटी पुस्तक में। मैकाइवर और पेज कहते हैं कि समाज जो है वो सामाजिक संबंधों का जाल है और सामाजिक संबंधों के ताने बाने से बना हुआ है। जब यह संबंध व्यवस्थित रूप से एक व्यवस्था में तब्दील हो जाते हैं तब समाज का निर्माण होता है। समाज जो है वो खंडित है, अर्थात विभिन्न खंडों में और उपखंडों में बना है, जिनमें एक व्यवस्था होती है। और समाज जो है संबंधों का सिर्फ संकलन मात्र नहीं है, एक जटिल व्यवस्था है। संबंधों का एक क्रम विन्यास है जो एक समाज की संरचना को व्यक्त करता है। और समाज के जो विभिन्न भाग हैं, चाहे परिवार हो गया, धर्म हो गया, राजनीति हो गया, समूह हो गया, संस्थाएँ हो गई, समितियाँ हो गई, ये सभी क्या होते हैं, विभिन्न भाग परस्पर संबंधित होते हैं और एक दूसरे के ऊपर निर्भरता रहती है। कुल मिलाकर समाज जो है संबंधों की व्यवस्था है। समाज में भिन्नता के दो रूप पाए जाते हैं, एक है समानता, दूसरा है असमानता। जब हम समानता की बात करते हैं तो समानता, लाइकनेस एक समाज में आवश्यक तत्व है। क्यों? क्योंकि सामाजिक संबंधों का निर्माण उसी दशा में हो पाएगा जब संबंध स्थापित करने वाले व्यक्तियों में आपस में कुछ समानताएँ हों। अन्य भाषा में हम कहें तो समाज का अस्तित्व वहीं पर संभव है जहाँ एक प्रकार के प्राणी हैं, जहाँ उनकी शारीरिक रचना एक तरह की है या उनके एक ही प्रकार के विचार हैं या उनकी एक ही प्रकार की संस्कृति है। दूसरी बात, हम भिन्नता की बात करते हैं तो भिन्नता में एक असमानता तत्व और होता है। तो समाज के लिए जिस प्रकार समानता की आवश्यकता है उसी प्रकार भिन्नता की भी आवश्यकता है। यहाँ भिन्नता से जो अभिप्राय है वह है कि किस व्यक्ति की किस कार्य में रुचि है, किसकी योग्यता क्या है, अर्थात शिशु रक्षा क्या है या उदर पूर्ति के संबंध में वो क्या विचार रखते हैं। इस तरह से जो व्यक्ति है अपने उद्देश्यों की पूर्ति जो है वह पूरा करने के लिए भिन्न भिन्न साधन, विधियों और मार्गों को अपनाते हैं। कुल मिलाकर जब जिस तरह से समानता की आवश्यकता है उसी तरह से असमानता की भी आवश्यकता समाज में रहती है। जब ये दोनों ही भिन्न रूप पाए जाते हैं तभी समाज का निर्माण हो पाता है। अगला बिंदु है, समाज एक मनोवैज्ञानिक आधार है। सामाजिक संबंधों का जो मतलब है उसके अंदर होता है कि दो या दो से अधिक जो प्राणी होते हैं वह पारस्परिक अनुभूति पाई जाती है उनके अंदर। अर्थात यह पारस्परिक अनुभूति मानसिक जागरूकता होती है जिसमें प्रत्येक संबंध जो होते हैं, चाहे वो स्थायी हो या अस्थायी हो, चाहे मित्रता के हों, चाहे द्वेषता के हों, चाहे संघर्ष के हों या सहयोग के हों, यह मानसिक चेतना या मानसिक जागरूकता से ही उत्पन्न होते हैं।
इसमें एक समूहचारिता, एक समूह में रहने की एक स्वाभाविक वृत्ति होती है जो समाज का एक मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान करती है। समाज की जब विवेचना होती है तो उसमें ये बिंदु बहुत महत्वपूर्ण होता है कि समाज का मनोवैज्ञानिक आधार होता है। साधारणतः समाज में दो कुछ <clears throat> विरोधी वृत्तियां सदैव क्रियाशील रहती है, जिसमें एक में सहयोग विकसित होता है, दूसरे में क्या होता है, संघर्ष को जन्म देती है। समाज के अंदर सहयोग और संघर्ष दोनों पाए जाते हैं। अगला बिंदु है बच्चों, पारस्परिक जागरूकता। पारस्परिक जागरूकता समाज की एक आवश्यक विशेषता या तत्व है। संबंध दो प्रकार के होते हैं, एक होता है भौतिक संबंध और दूसरा होता है सामाजिक संबंध। भौतिक संबंध में जागरूकता नहीं होती है, इसके विपरीत सामाजिक संबंधों में जागरूकता रहती है। बिना जागरूकता के हम लोग क्रिया नहीं करेंगे और क्रिया नहीं करेंगे तो एक दूसरे के साथ अर्थपूर्ण व्यवहार नहीं होगा, अर्थपूर्ण व्यवहार नहीं होगा तो सामाजिक संबंधों का ताना बाना व्यवस्थित रूप से नहीं होगा और समाज का निर्माण नहीं होगा। अर्थात व्यक्ति जब जागरूक होकर एक दूसरे के साथ क्रिया करता है और अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और संबंधों का निर्माण करता है, तभी समाज का निर्माण होता है। अगला बिंदु है, समाज में सहयोग और संघर्ष दोनों पाए जाते हैं। समाज के अंदर जो व्यक्ति हैं या जो प्रत्येक व्यक्ति की जब हम बात करते हैं तो सभी कार्यों की क्षमता करने की और दूसरा सुविधाएं जो है वो समान रूप से नहीं होती है। अतः व्यक्ति अपने हितों और आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या करता है, एक दूसरे का सहयोग करता है। कुल मिलाकर वही बात है जो हमने पहले भी चर्चा की थी कि समाज के अंदर सहयोग की बात क्यों आती है और संघर्ष की बात क्यों आती है, क्योंकि समाज की व्यवस्था या सामाजिक जो प्राणी है या जो मानव है वो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति अकेले नहीं कर पाता है, इसलिए वो दूसरों के ऊपर निर्भर रहता है और उसी वजह से वो क्या करता है, एक दूसरे को सहयोग करता है। कुल मिलाकर सहयोग से आशय क्या है, क्या है यहाँ पर कि अपने उद्देश्यों के प्रति प्राप्त करने के लिए व्यक्तियों के प्रयत्नों में संगठन प्रदान करना है, सहयोग प्रदान करना। यहाँ सहयोग से तात्पर्य लाभ पहुंचाना नहीं होता है। सहयोग के संबंधों के अंतर्गत महत्वपूर्ण जैसे परिवार हो गया, राज्य हो गया, व्यापारिक और आर्थिक संगठन हो गए, ये आदि सदस्य, ये जो संगठन है ये सदस्यों के पारस्परिक सहयोग और साझेदारी से ही बनते हैं। सहयोग जो है वो सामाजिक संगठन को शक्ति प्रदान करते हैं। सहयोग के अभाव में मानव जीवन, समाज, संस्कृति सब क्या होते हैं, उसका अस्तित्व और विकास की कल्पना करना मुश्किल हो जाता है।
लेकिन समाज के अंतर्गत संघर्ष भी पाया जाता है, क्योंकि संघर्ष जो है वो भी कार्ल मार्क्स मानते हैं, संघर्षवादी जो सिद्धांत होता है वो मानते हैं कि परिवर्तन का कारण है। क्योंकि समाज में चाहे संघर्ष कम हो या अधिक हो, स्पष्ट हो या अस्पष्ट हो, लेकिन संघर्ष विद्यमान रहता है। विकास के जो विभिन्न स्तरों से जहाँ से समाज अभी तक गुजरा है, उसमें सहयोग के साथ साथ संघर्ष भी विद्यमान रहा है। क्योंकि व्यक्ति और व्यक्ति में सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आधारों को लेकर अनेक भिन्नताएँ होती है और उन भिन्नताओं के कारण स्वाभाविक रूप से संघर्ष का वातावरण तैयार होता है, जिसकी वजह से समाज में संघर्ष होता है। तो हमें यहाँ ये ध्यान रखने की आवश्यकता है कि समाज में सहयोग के साथ साथ संघर्ष भी पाया जाता है, लेकिन समाज में सहयोग अधिक पाया जाता है, तभी सामाजिक व्यवस्था चलायमान रहती है। अगला बिंदु है समाज परिवर्तनशील एवं जटिल व्यवस्था। एक बात विशेष ध्यान रखने की है कि समाज हर पल परिवर्तित हो रहा है। हम इस परिवर्तन को महसूस इसलिए नहीं कर पाते हैं क्योंकि ये जो परिवर्तन है बहुत ही धीमी गति से परिवर्तन होता है। आप लोगों ने आधुनिक जो व्यवस्था है उसको आने से पहले अगर आपके पूर्वजों से बात की होगी, उनका रहन सहन, वेशभूषा, खान पान, उनमें पश्चिमीकरण नहीं था या पश्चिम की सभ्यता के अवशेष नहीं थे। लेकिन अभी धीरे धीरे जैसे जैसे परिवर्तन आया है तो हम पश्चिम की सभ्यता को भी अपना रहे हैं और जिससे क्या हुआ, हमारे रहन सहन और खान पान में भी परिवर्तन आया है। तो कुल मिलाकर समाज के अंदर जो है परिवर्तनशील समाज है और परिवर्तन होता रहता है। साथ ही साथ यह एक जटिल व्यवस्था भी है। परिवर्तन जो है वह शाश्वत नियम है। समाज हो या कोई भी व्यवस्था हो उसमें परिवर्तन होता ही होता है। मैकर और पेज कहते हैं कि समाज सदैव परिवर्तित होता रहता है। समाज में अनेक कारक हैं जैसे आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक। ये सभी कारण क्या होते हैं, परिवर्तन के कारण बनते हैं। अगला बिंदु है समाज निरंतर बनता रहता है। जैसा हमने कहा है कि समाज व्यक्तियों का समूह ही नहीं या संकलन ही नहीं, बल्कि सामाजिक संबंधों की व्यवस्था है। इसलिए कोई या कुछ व्यक्ति या पीढ़ी रहे या ना रहे, समाज बना रहता है। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि समाज कोई ऐसी चीज़ है जिसका अस्तित्व सभी सदस्यों के समाप्त होने के बाद भी बना रहेगा। व्यक्ति तो इसकी आवश्यक इकाई है, लेकिन यहाँ व्यक्ति मरता है तो उसकी जगह दूसरे व्यक्ति ले लेते हैं, किंतु समाज में व्यक्तियों की निरंतरता बनी रहती है। एक जनरेशन जाएगी और दूसरे जनरेशन अपना काम करेगी। कुल मिलाकर समाज जो है वो निरंतर बना रहता है। अगला और अंतिम बिंदु है कि समाज केवल मनुष्यों तक ही सीमित नहीं है।
समाज जो है या समाज के जो घटक या तत्व हैं वो सामाजिक संबंध है। सामाजिक संबंध जहाँ व्यक्तियों में पारस्परिक जागरूकता पाई जाती है और जहाँ जागरूकता होती है वहीं समाज होता है। समाज मनुष्यों के अलावा पशु पक्षियों में भी जागरूकता होती है, अतः पशुओं में भी समाज है, परंतु पशु पक्षियों में जागरूकता का अभाव होता है, इसलिए उनका सीमित समाज होता है। उनके पास अधिक विकसित मस्तिष्क नहीं होता है, उच्च कोटि की जागरूकता नहीं होती है, जिससे वह संस्कृति नहीं बना पाया आज तक। मनुष्य के पास सबसे बड़ी चीज़ है संस्कृति, उसका कल्चर। अर्थात संस्कृति किसे कहते हैं बच्चों? द वे ऑफ़ लिविंग, जिस जीवन शैली को आप जीते हैं, जिसमें रहन सहन आ जाता है, खान पान आ जाता है, आपका विज्ञान आ जाता है, तकनीक आ जाती है, सभ्यता आ जाती है, आपकी आदतें तक और आपके विचार, ये सभी उस संस्कृति के अंतर्गत आ जाते हैं। तो मनुष्य ने अपनी तीक्ष्ण बुद्धि और मस्तिष्क के कारण संस्कृति का निर्माण किया, इसलिए मनुष्य में क्या है, जागरूकता अधिक है, लेकिन पशुओं में जागरूकता कम है। तो समाज के अंतर्गत अगर हम बात करें तो केवल मनुष्यों तक ही समाज नहीं है, पशु पक्षियों और कीड़ों मकोड़ों में भी समाज पाया जाता है, लेकिन उनमें जागरूकता का अभाव होता है। तो कुल मिलाकर उनका समाज अधिक विकसित और जटिल नहीं हो पाता है, एक सामान्य या एक झुंड में रहने जिस तक ही सीमित रहता है। कुल मिलाकर मानव ने संस्कृति का निर्माण किया है और अधिक विकसित और जटिल समाज का निर्माण किया है। समाज मानवीय संबंधों का जाल है <clears throat> और इन्हीं संबंधों का जाल को समाजशास्त्र के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। तो इस वीडियो में हमने समाजशास्त्र की परिभाषा और अर्थ के आधार पर जो विशेषताएं निकल कर आई, वीडियो के पार्ट टू में कवर किया। अगले वीडियो में अन्य किसी बिंदु के ऊपर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।